सबी को मेरा नमस्कार अभी अभी हम राहूल गांधी जी के नित्रोक में राश्टपती जी से मिले और जो लखिमपूर खेरी किसानों पे अन्याय हुआ है वहां पर जो उनको कुचल कुचल के मार दिया गया है तो इसके बारे में हमने राश्टपती को सरिष्टार के साथ राहूल जी और प्यांका जी ने पताया क्योंकि स्पार्ट पे वो खुद गए थे वहां की स्थी उनको मालूम भी और उनके घर के लोकों से भी वो मिल कर आये हैं इसलिए मैं राहूल गांजी से रिक्वेस्ट करता हूं कि इसके बारे में वो स्विष्टर बताए और हमारी मांग यह दो है एक तो दो सिटिंग जज़स दो जज़स इन्डिपेंडेंट अइंक्वारी उसकी करना चाहिए और दूसरा जो वो मिनिस्टर णेट ओप अफेर्स तो इस्तिफा देना चाहिए या उनको डिस्मिस करना चाहिए और उसी के बाद नाय मिले तो इसीलिए सारी चीज़े आपको सरिस परिवारों को परिवारों के सद्यस्यों को पुछला गया था उनके हम घर गये और उनसे बातचीत करने के बाद उन्होंने हमें बताया कि वो दो चीजे चाहते हैं पहली चीज वो न्याय चाहते हैं वो चाहते हैं कि जिस व्यक्ति ने ये हत्या की है उसको सजा मिले और उन्होंने ये भी कहा कि जिस व्यक्ति ने हत्या की है उस व्यक्ति के पिता हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर है हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर है और इसी लिए जब तक व्यक्ति मिनिस्टर है तब तक सही जाच और न्याय नहीं मिल सकता है ये बात हमने हिंदुस्तान के राष्टर पतीजी को बताई और हमने उनसे कहा कि देखिये ये सिर्फ इन परिवानों की आवाज नहीं है ये हिंदुस्तान के हर किसान की आवाज है उसे और को खिला जा रहा है दबाया जा रहा है और इस व्यक्ति ने हत्या से पहले पेश के सामने कहा है कि अगर सुधुरे होगे नहीं तो मैं सुधार दूँगा मतलब किसानों को धंकी दी और फिर उस धंकी पर अक्शन लिया और किसानों को मारा है तो हमने राश्ट्रपती जी से कहा है कि देखिए जब तक ये व्यक्ति मंत्री है तब तक न्याय नहीं मिल सकता है इस मंत्री को हटा देना चाहिए और सुप्रीम कौर्ट के दो सिटिंग जजिस की इंक्वाईरी होनी चाहिए और जिनोंने भी ये हत्या किया है मडर किया है उनको सदा मिलनी चाहिए जाजिए जाजिए जब हम लखीमपूर खेरी में शहीद किसान रश्री रमेश कष्यप जो पत्रकार थी उनके परिजनों से मिले कि जैसे राहु जी ने कहा वैसे न्याय चाहते है और उनके लिए न्याय का मतलब ये है कि सिटिंग जजिस द्वारा जाँच की जाए एक निश्पक्ष जाँच हो और सबसे महत्वपून मुद्दा उनोंने ये उठाया कि जो ग्रिह राज्यमंत्री है जो अपराधी के पिता हैं उनकी बर्थास्की की जाए उनका ये मानना है कि जब तक इनकी बर्थास्की नहीं होगी तब तक विश्पक्ष जाँच नहीं हो सकती और अपराधीयों को सही सजा नहीं मिलेगा मैं मानती हूँ कि ये सिर्फ उन शहीद खिसानों और शहीद पत्रकार के परिजनों की मांग नहीं है ये उत्तर प्रदेश की सारी जनता की मांग है और ये देश के एक-एक जो राइट फिंटिंगिंग इंसान है उनकी भी मांग है इस देश में न्याए की उमीद कभी कुरिए तो तो आप को न्याए नहीं मिले का, तब कर दो में अगर आप ऐत्रकार है उनकी जहीद एक तहर्ज में नहिं है अगर आप सत्वर्द मेन हैं और अगर आप सत्ता दहरी का, ऐभा जप्तवा के मंत्री लिए तन फीप कानोन आप नहीं होगा तो जो जो शहीदों के परिवार हैं उनकी ओर से, क्योंकि वो यहां नहीं आ सकते। जास्ट्रपती जी से मिलने करिये, उनकी ओर से हमने उन्गी की माँ उठाई हैं और हमें आशाय कि राश्ट्रपती जी इसके बारे में कारवाही जल्दी ही करें। मैं कोई आशवासन राश्पती जी से समस्टले पर आपको मिला किया उन्होंने आशवासन लिया कि आज ही वे सर्कार से इस पर चचप परेंगे अव Ste Deckard कि आज ही जी जी सुने मांगे आशिरिराज मॉन्टरी को पर खात किया जाएगे अब ऑर्कार ने कि यहां तक कोई बड़ी कारवाई यह यह थे ह। लाश्पती पामी आपको पुनेंगे पर इस पूरे मामग्ले के कारवाई करें। मैं जहां जहां गई जिस परिवार में गई एक करोड का मुआज़ा मिला है कही को कुछ लोगों को 45 लाक इधर की सरकार ने दिया है एक तुरोड कांग्रेस की सरकारों ने दिया है उनको मुआज़ा मिला है जानते क्या कहते हैं मुझे हमें मुआज़े से कोई मतलब नहीं है हमें एक भी पैसा नहीं चाहिए हमें न्याय चाहिए हमारी बच्चों को इस तरह जो टेजती किसे पराद हो जाय कुछ गलत हो जाए अपने हातरस में देखा न्यूंति लड़की के साथ परिवारुयाएं उसके बाद, उसको किस तरह से जलाया गया, उसके परिवार वालों को बुलाया भी, अंतिम संसकार में आप सोचिए, आपकी बच्ची के साथ ऐसा हुआ, आपको अपनी बच्ची को देख भी नहीं पा रहे हैं उसके बाद, उसको किसी ने जाकर जला दिया, अब गएर आपक किसके पास जाओगे